गेहूँ की बढ़ती कीमतों को काबू करने के लिए सरकार इस पर स्टॉक लिमिट लगाने की तैयारी कर रही है, इस पर विचार कर रही है। सोमवार को केंद्रीय खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने इसके संकेत दिए। स्टॉक लिमिट आपको बता दें क्या होती है। स्टॉक लिमिट सरकार ये तय कर देती है कि किसी दुकानदार के पास, किसी व्यापारी के पास इससे ज़्यादा गेहूँ नहीं मिलना चाहिए, इसको लिमिट बोलते हैं। इसी इतना स्टॉक इससे ज़्यादा नहीं होगा तो वो स्टॉक लिमिट है। केंद्रीय पूल में गेहूँ का स्टॉक लगातार घट रहा है और सरकार के पास खुले बाजार में गेहूँ बेचने के लिए स्टॉक नहीं है। यही वजह है कि सरकार अब व्यापारियों पर स्टॉक लिमिट लगाने का विचार कर रही है। पहली सितंबर तक केंद्रीय पूल में 248 लाख टन गेहूँ का स्टॉक दर्ज किया गया, जो 14 वर्षों में सितंबर की शुरुआत का सबसे कम स्टॉक है। केंद्रीय पूल में सिर्फ गेहूँ ही नहीं, चावल का स्टॉक भी घटा है, जिस वजह से सितंबर के बाद फ्री राशन स्कीम के बने रहने की संभावना घट गई है। सर, पहला सवाल, क्या गेहूँ पर लग पाएगी स्टॉक लिमिट?
हाँ शुभम, गेहूँ पे स्टॉक लिमिट की चर्चा शुरू हुई है और ये बहुत जटिल मुद्दा है उस सरकार के लिए, क्योंकि गेहूँ पर गेहूँ आमतौर पर उन फसलों में नहीं है जिन जिन्हें आप सामान्य रूप से स्टॉक लिमिट के दायरे में ले आए, जैसे दाल या खाद्य तेल, क्योंकि गेहूँ का भंडारण देश के हर व्यक्ति के पास, अधिक अधिकांश लोगों के पास होता है जो खेती में उत्पादन कर रहे हैं, बाजार में रखे हुए हैं या सेल कर रहे हैं। तो इसकी स्टॉक लिमिट लगाने का संकेत सरकार ने ज़रूर दिया है, शायद बाजार में जमाखोरी रोकने के लिए, लेकिन इसे व्यवहारिक रूप से लागू कर पाना मुश्किल होगा, इसे लगाने की अगर ज़रूरत पड़ती भी है तो। पर इसकी चर्चा इसलिए की जा रही है, उसकी दो बड़ी वजह हैं। क्योंकि फ्री मार्केट में, ओपन मार्केट में सरकार हमेशा इंटरवीन करती है। सरकार दो वजह, दो तरह से गेहूँ के स्टॉक्स का इस्तेमाल करती है। एक, गेहूँ के स्टॉक का इस्तेमाल करती है अनाज वितरण में, सस्ते राशन को बांटने में, जिस पर हम आगे चर्चा करेंगे। और दूसरा ये कि बाजार में दो फसलों के बीच में जब भी गैप होता है गेहूँ की शॉर्टेज का, रबी की एक फसल से दूसरी फसल के बीच में गैप होता है, तो जो थोक के में गेहूँ का इस्तेमाल करने वाले वाले उद्योग हैं, जैसे कि खाद्य उत्पाद बनाने वाले, ब्रेड बनाने वाले, इन्हें केंद्र सरकार अपने केंद्रीय पूल से अनाज बेचती है, जारी करती है, ताकि बाजार में गेहूँ की कीमतें नियंत्रण में रहें। इस बार दिक्कत यह है कि बाजार में गेहूँ की कीमतें बढ़ी हुई हैं। केंद्र सरकार के सेंट्रल पूल से बाजार में बेचा जाने वाला गेहूँ बंद हो चुका है, क्योंकि इस साल गेहूँ नहीं है, और इसलिए इस बात का खतरा या रिस्क है कि गेहूँ की जमाखोरी हो रही है या गेहूँ के स्टॉक्स कहीं बनाए जा रहे हैं।
हो रही है।
ये संकेत सरकार की तरफ से दिया गया। और आप जो आंकड़ा शुभम ने आपको बताया कि 248 लाख टन के आसपास का गेहूँ गेहूँ है, जो कि 2008 के बाद न्यूनतम स्तर है। तो अगर सरकार इसका संकेत भी देती है कि वो जमाखोरी रोकने रोकने की कोशिश कर रही है, तो इसमें एक, एक पूरी ब्यूरोक्रेसी सक्रिय होगी, लेकिन इसका असर हमें फिर कीमतों में बढ़ोतरी के तौर पर दिखाई देगा। तो सरकार का यह संकेत बाजार में गेहूँ की कमी बढ़ते जाने की तरफ भी इशारा करता है।
सर, दूसरा सवाल मेरा फ्री राशन स्कीम को लेकर है, क्योंकि अगर स्टॉक कम है, अगर स्टॉक नहीं है, तो आपको लगता है कि सितंबर के बाद इस योजना को जारी रखना बड़ी चुनौती होगी?
अभी तक हमारे पास कोई आधिकारिक रूप से शुभम सूचना नहीं है। मैं कल, कल से भी इसे जानने की कोशिश कर रहा था सरकार में अलग अलग लोगों से कि क्या ये जो मुफ्त अनाज की 5 किलो मुफ्त अनाज देने की योजनाएं जारी रहेगी कि नहीं रहेगी। 10 दिन बचे हैं, अगर आप समय सीमा के आधार पर देखें। सूत्रों का ऐसा कहना है, जो लोग जानकार लोग, उनका कहना है कि इस पर अंतिम फैसला प्रधानमंत्री कार्यालय करेगा किस स्कीम को जारी रखना है क्यों कि नहीं, क्योंकि ये राजनीतिक रूप से, चुनावी रूप से काफ़ी संवेदनशील मुद्दा रहा है और इसका काफ़ी राजनीतिक रूप से इस्तेमाल हुआ है। लेकिन हाँ, हम इसे अगर आर्थिक नज़रिए से देखने की कोशिश करें तो भारत के आ, के अनाज भंडार की जो मौजूदा स्थिति है चार सौ अट्ठानवे लाख टन है और करीब करीब 480 लाख टन के आसपास अनाज की ज़रूरत साल में होगी पूरे साल, अगले साल इसे जारी रखने के लिए। अब यहाँ बड़ी दुविधा सरकार के पास यह है कि तात्कालिक तौर पर इसकी बढ़ोतरी कर दी जाए, पर यह कभी ना कभी तो बंद करनी पड़ेगी, किसी न किसी स्तर पर तो रोकनी पड़ेगी। नीति आयोग भी इसकी सिफारिश कर रहा है, वित्त मंत्रालय भी इसकी सिफारिश कर रहा है कि मुफ्त अनाज की योजना कोविड के दौरान जब अनाज की कमी थी और काम नहीं था उस समय लाई गई थी। किसी न किसी क्षण में जाकर, किसी न किसी समय पर जाकर सरकार को इसे रोकना या बंद करना पड़ेगा ही। अब वो कब, कौन सा समय आएगा, इस ये फैसला काफ़ी हद तक राजनीतिक है। अगर चुनाव को देखकर लिया जाने वाला फैसला है तो भारत में तो चुनाव चिरंतर निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। एक चुनाव को देखकर अगर मान लीजिए अभी गुजरात हिमाचल के चुनाव को देखकर सरकार रुकती है तो इसके बाद अगले साल फिर दूसरे चुनाव सर पर खड़े होंगे, जहां ये मुफ्त अनाज की स्कीम की स्कीम का फिर दबाव बनेगा। लेकिन अगर खरीफ के उत्पादन और रबी के उत्पादन की रोशनी में देखा जाए, सेंट्रल पूल में में गेहूं की खरीद छप्पन फीसदी गिरी है। खरीफ की फसल सामने आने वाली है, उत्पादन का आंकड़ा हमारे सामने अभी नहीं आया है, कितनी फसल आएगी और कितनी सरकार खरीद कर पाएगी इस बार, इस पर निर्भर होगा। तो अनाज की आपूर्ति की दृष्टि से सब्सिडी भले ही केंद्र सरकार के पास देने के लिए हो, पर अनाज की उपलब्धता की दृष्टि से इस मुफ्त अनाज की स्कीम को चलाए रख पाना, इसे सस्टेन कर पाना आने वाले महीनों में उत्तरोत्तर सरकार के लिए मुश्किल होता जाएगा। इस बात के संकेत हमें मिल रहे हैं।